यूट्यूब चैनल Adbhut shabd baan पर उपस्थित आप सभी श्रोताओं का एक बार फिर से स्वागत और हार्दिक अभिनंदन है। श्रोताओं, आज मैं आपको बताना चाहूँगा कि यूट्यूब चैनल Adbhut shabd baan को प्रारंभ करते हैं। आज के वीडियो के लिए मेरे पास कमेंट आया है गायक अखाड़ा से। उन्होंने अपना पता नहीं लिखा है, शायद हो सकता है वो अपना चैनल चलाते हों। गायक अखाड़ा से मेरे पास कमेंट आया है और वो लिखते हैं, गुरुजी सादर प्रणाम। गुरुजी एक प्रश्न बताने की कृपा करें कि ऐसी नारी कौन थी जिसके दस पति हुए थे, वे दसों पति कौन थे और उस नारी के mata pita kaun थे। तो श्रीमान जी, गायक अखाड़ा यूट्यूब चैनल के संचालक महोदय, मैं आपके प्रश्न का जवाब प्रमाण सहित लेकर के उपस्थित हूं। तो देखिए श्रोताओं, एक कथा हरिवंश पुराण में वर्णित है और हरिवंश पुराण के अनुसार एक राजा हुए थे बहिर्षद। बहिर्षद इतने धर्मात्मा राजा थे कि उन्होंने इतने यज्ञों का आयोजन किया जिससे समस्त भूमंडल को उन्होंने यज्ञ मंडल में बदल दिया। उनके यज्ञों से भगवान परमपिता ब्रह्मा प्रसन्न होकर के उनके सामने उपस्थित हुए और उनसे कहा, हे पुत्र, तुम्हें इस संसार की रचना के लिए, उस समय सृष्टि का प्रारंभिक काल चल रहा था, इस संसार की रचना के लिए समुद्र की पुत्री शतद्रुति से विवाह कर लेना चाहिए। और समुद्र देव को भी आज्ञा दी कि तुम्हें अपनी पुत्री शतद्रुति का विवाह प्राचीन बहिर के साथ कर देना चाहिए। तो श्रोताओं, उस महान राजा प्राचीन बहिर का विवाह समुद्र की पुत्री शतद्रुति से हो गया और उनके गर्भ से दस पुत्रों का जन्म हुआ और वो दसों पुत्र मिलकर के प्रचेता कहलाए। उन दसों पुत्रों को दस प्रचेता भाई कहा गया। वो दसों प्रचेता शतद्रुति और प्राचीन बहिर के पुत्र थे। ये कथा मैं आपको हरिवंश पुराण से सुना रहा हूं। और जब दसों प्रचेता पैदा हो गए, उत्पन्न हो गए, तो उन्होंने आराधना करने के लिए वन को प्रस्थान किया। वो वन को चले गए तपस्या करने के उद्देश्य से और उन्होंने वन में कठोर तपस्या आरंभ कर दी। उन्होंने दस हजार वर्ष तक तपस्या की और इतने समय में सृष्टि का प्रारंभिक काल था, तो वृक्षों ने संपूर्ण सृष्टि को अंतरिक्ष तक ढक लिया। जब ये स्थिति उन्होंने देखी प्रचेताओं ने, क्योंकि उन्हें सृष्टि निर्माण का कार्य सौंपा गया था, तो दसों प्रचेताओं ने क्रोध करके और उन वृक्षों को भस्म करना आरंभ कर दिया। देखिए, मैं एक श्लोक पढ़ रहा हूं प्रमाण के लिए हरिवंश पुराण का, वो मैं आपको बता रहा हूं। नाशक उन्मारतौ बातुम धृतम खम भवद्रुमयी दस वर्ष सहस्त्राणीम न खेमु अष्टम प्रजहा मुखेभ्यम वायुम अग्नि चाह तेजम सृज जातमन्यः। दस प्रचेता भाइयों ने, इसका संस्कृत श्लोक का अर्थ कर रहा हूं, दस प्रचेता भाइयों ने दस हजार वर्ष तक तप किया। इस दौरान वृक्षों ने आकाश तक बढ़कर पूरी पृथ्वी को ढक लिया। प्रचेताओं ने तपोबल से यह जान लिया तो क्रोध में भरकर के अपने मुखों से, दसों प्रचेताओं ने अपने मुखों से अग्नि और वायु निकाल करके वृक्षों को सुखाकर भस्म करना आरंभ कर दिया। जब वृक्ष भस्म होने लगे तो वृक्षों के राजा उनके पास आए और क्या बोले, उपगम्या बब्रीदतान राजा सोम प्रजापतीन। ये देखकर वृक्षों का राजा सोम उनके पास आया और बोला, कोपम गच्छता राजान सर्वे प्राचीन बहिर्षा वृक्ष शून्याकृताम पृथ्वी साम्यताम अग्नि मारतौ। हे प्राचीन बहर के पुत्रों, शांत हो जाओ। कौन आया था? सोम आया था, वृक्षों का राजा था सोम उस समय। आपने पृथ्वी को वृक्ष शून्य कर दिया है, अग्नि और वायु को रोक दो। और क्या कहने लगे सोम? रत्नभूताम चा कन्या कन्यानेम वृक्षाणाम वरवर्णनी भविष्यम जानता तत्वम धृताम गमेन वय मया। हे प्रचेताओ, ये रत्नभूता कन्या जो वृक्षों की पुत्री है। अब आप कहेंगे वृक्षों की पुत्री कैसे है, तो अगले श्लोक में बताऊंगा मैं। मैंने भविष्य को देखकर इस कन्या को पालित किया था, पाला था। गर्भ धारण का मतलब यहां यह नहीं है कि मैंने गर्भ में धारण किया, कन्या का पालन पोषण किया था। ये कन्या वृक्षों की पुत्री है। और क्या कहने लगी? मार्षा नाम कन्या नेम वृक्षामिति निर्मितः भार्याम वस्तुम महाभागा सोम वर्ष वर्ष सोम वंश वर्धनी। और क्या बोले? इस कन्या का नाम मारसा है। सोम कह रहे हैं इस कन्या का नाम मारसा है। ये महाभागा वृक्षों के सत से मधु में उत्पन्न हुई थी। तो शंका का समाधान कर लें कि वृक्षों से कन्या कैसे उत्पन्न हुई। वृक्षों के सत से मधु में उत्पन्न हुई थी वो कन्या, और सोम ने उसका पालन पोषण किया था और उस कन्या का नाम मारसा था। तो देखिए, अस्माकम तेजो अस्मिन मम चादेन तेजसः अस्याम उत्पन्नेषु पुत्रो दक्षो नाम प्रजापतः सहम स कोपम वृक्षोभ्यम पत्नी धर्मेण मारिसः।
आप सबका तेज, आप सबका तेज आधा आधा मिलकर इस कन्या में एकत्र होकर एक पुत्र को जन्म देगा, जो प्रचेता दक्ष कहलाएगा। क्या कहलाएगा? प्रचेता दक्ष कहलाएगा। आप अपना क्रोध शांत कर लें। तो श्रोताओं, जब सोम सोम ने उनसे वृक्ष कन्या मारिसा के विवाह का आग्रह किया तो ये सुनकर के प्रचेताओं ने अपना क्रोध शांत कर लिया, अग्नि और वायु को रोक लिया। और देखिए अगला श्लोक और पढ़ रहा हूं। मारसायाम ततस्ते वै मनसा गर्भमादसु दस व्यमस्तु प्रचेतभ्यो मारसायाम प्रजापत है। फिर मारसा के गर्भ में दसों प्रचेताओं ने मानसिक शक्ति से एक गर्भ का स्थापन कराया, गर्भ धारण कराया। उस समय देखिए श्रोताओं, मैथुनी सृष्टि नहीं थी, मानसिक सृष्टि चलती थी, मन से उत्पन्न किया जाता था। उस समय संकल्प से पुत्र पैदा होते थे। कुछ हमारे महान पुरुष ऐसे भी हैं इस चैनल पर कि वो इस पर शंका करेंगे कि ऐसे कैसे संभव है, लेकिन प्रारंभिक सृष्टि का निर्माण मन से ही है। आदिशक्ति ने अपनी मानसिक शक्ति से ही, मानसिक संकल्प से ही ब्रह्मा विष्णु महेश को पैदा किया और उसके बाद मानसिक शक्ति से ही इस सृष्टि का कुछ आगे तक विकास हुआ और फिर आगे मैथुन सृष्टि का विकास हुआ। तो इस तरीके से श्रीमान गायक अखाड़ा यूट्यूब चैनल के संचालक महोदय, मैंने आपके प्रश्न का जवाब एक बार और सुन लें। वो संस्कृत श्लोक पढ़े थे। एक मारसा नाम वृक्षों की कन्या जो भगवान सोम ने पाली थी, उसका विवाह दसों प्रचेताओं के साथ किया था। तो उस मारसा के दस पति थे जो कि सृष्टि के प्रारंभ में हुए थे। तो इस तरीके से आपके प्रश्न का जवाब मैं आपको प्रमाणों सहित प्रस्तुत कर चुका हूं और उम्मीद करता हूं कि आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी अवश्य ही पसंद आई होगी। इसी के साथ अब ये वीडियो समाप्त होता है। जय हिंद, जय भारत।